यूपी उपचुनाव के बाद आज सपा प्रमुख अखिलेश यादव कानपुर दौरे पर पहुंचेंगे और विधायक इरफान सोलंकी से मुलाकात करने जेल में पहुंचेंगे। इसी पर बातचीत के लिए हमारे साथ कानपुर से बीजेपी के लोकसभा सांसद सत्यदेव पचौरी जी मौजूद हैं। सर, अखिलेश यादव आज जेल में जाएंगे और अपने विधायक इरफान सोलंकी से मुलाकात करेंगे, किस तरह से देख रहे हैं आप इसे?
देखिए, हमें जाने में तो कोई आपत्ति नहीं है, क्योंकि जिस अपराध में वो बंद हुए उसकी पुलिस जांच कर रही, कार्रवाई कर रही। दूसरे अखबार अखिलेश जाने वाले नहीं है, अखिलेश तो केवल दिखावा कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, जनता और मुस्लिम समाज को भ्रमित कर रहे हैं कि हम तो आने वाले थे लेकिन आ नहीं पाए। पहले भी उन्होंने ऐसा ही बयान दिया था कि जब चुनाव में वो मिलने गया था इरफान, तब भी दिया था। वो तो किसी के साथ कभी खड़े ही नहीं हुए। बताइए, इनके राजनीतिक जीवन में जो भी है, पांच साल वो मुख्यमंत्री रहे, उसके बाद का राजनीतिक सत्रह से बाईस, पांच और हो गए, दस साल के राजनीतिक कैरियर में बताएं कब उन्होंने संघर्ष किया। वो संघर्ष की उनमें क्षमता ही नहीं है, इसलिए वो कहीं जाने आने वाले नहीं। हाँ, मुस्लिम समाज को जो तीन सीटें उस समाज ने उनको जीत के दी, वो न खिसक जाए, इसीलिए वो बार बार ये कह रहे हैं और कई बार घोषणाएं कर चुके हैं कि मैं अब आ रहा हूँ, अब आ रहा हूँ, कब आओगे भाई, आओ, हमें कोई डर नहीं।
निकाय चुनाव भी होना है और इस बीच इरफान सोलंकी से तो मिलेंगे ही अखिलेश यादव, लेकिन अपने कार्यकर्ताओं से भी मिलेंगे। इसके साथ ही और भी जो विधायक हैं उनसे भी मुलाकात अखिलेश यादव करेंगे। और आरोप लगातार बीजेपी पर लगाया जा रहा है कि परेशान सरकार कर रही है कानपुर में कार्यकर्ताओं को।
हम बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। आग हमने थोड़ी लगाई है, आग का आरोप भी हमारे पार्टी ने नहीं लगाया। आरोप आरोप तो उनके पड़ोसी महिला ने लगाया और ये विवाद आज से नहीं चल रहा, बीसों साल से जगह पे विवाद है उनको, तो उनको उसका समाधान या वार्ता के द्वारा या न्यायालय के माध्यम से कर लेना चाहिए। वो तो उन्होंने किया नहीं, तो हम पे काहे का आरोप। हमने तो उनको भगाया नहीं था कि तुम भाग जाओ, हमने तो ये नहीं कहा था कि आप जाली आधार कार्ड बना लो, हमने तो ये नहीं कहा था कि गलत आधार कार्ड दिखा के आप यात्रा कर लो। ये तो सब उन्होंने किया है, कानूनी तरीके से उसी की जांच हो रही है।
एक और सवाल है इससे हटकर कि जयंत चौधरी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर विवादित बयान दिया है और कहा है कि कमरे के अंदर कैसी तस्वीर प्रधानमंत्री देखते हैं ये कोई नहीं जानता है।
देखिए, बहुत हल्का बयान है। जयंत चौधरी जी को प्रधानमंत्री जैसे व्यक्ति पे ये टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, शोभा नहीं देता है, क्योंकि वो कभी तो प्रधानमंत्री आवास गए नहीं, उन्होंने तो देखा नहीं, उन्हें तो पता भी नहीं होगा। और ये क्या देखते हैं, ये इस प्रकार की टिप्पणियां लगता है कि अभी उनमें राजनीतिक परिपक्वता नहीं है, बचकानापन है, अभी उनको राजनीतिक का खा पढ़ने में समय लगेगा।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन राहुल के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।